नमस्कार दोस्तों, tiwary classes में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में कथाकार ज्ञानरंजन द्वारा रचित बहुचर्चित एक कहानी पिता, इसी का मूल संवेदना या फिर इसका कथ्य या शिल्प संरचना, इसको समझने का प्रयास करेंगे। या फिर आप कह सकते हैं कि दो पीढ़ियों के बीच जो बदलते मूल्य है और उसके कारण जो पारिवारिक संबंधों में आई दरार है, इसको भी हम लोग इस कहानी के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे। आज का जो ये वीडियो है ये परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसीलिए बेहतर होगा कि स्किप किए बिना पूरा वीडियो को देखिए, ताकि इस कहानी से जो भी प्रश्न परीक्षा में पूछे जाए उसका उत्तर आप आसानी से दे सकें। साथ ही अगर आप टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन नहीं किए हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, उसे क्लिक करके आप टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। इस चैनल में नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो ज्ञानरंजन ने आम आदमी की जिंदगी और उसकी उलझने तथा जीवन के प्रति आस्था को अपनी कहानियों में अभिव्यक्त किया है। आप जानते हैं कि समकालीन कहानी लेखक जो है उसमें ज्ञानरंजन अग्रगण्य है। आधुनिक जीवन के संदर्भ में पुराने और नए मूल्यों के बीच की टकराहट, जो कि इस कहानी का भी मुख्य विषय है, है ना। साथ ही संयुक्त परिवार का विघटन, स्त्री पुरुष संबंधों में आ रहे बदलाव, सेक्स संबंधों में नैतिकता अनैतिकता का द्वंद्व, दो पीढ़ियों के बीच पैदा हुए अजनबीपन आदि सभी प्रकार की प्रवृत्तियों को उन्होंने अपनी कहानियों में अपना विषय बनाया है, अर्थात अपनी कहानियों का विषय बनाया है। तो पिता नामक जो कहानी है इसमें भी लेखक ने दो पीढ़ियों के बीच जो वैचारिक संघर्ष उत्पन्न हो रहा है उसी को उजागर किया है, है ना। पुरानी पीढ़ी के पिता को दर्द है कि उसके बेटे पुरानी मितव्ययी संतोषी जिंदगी को छोड़कर फिजूल खर्ची तथा दिखावे की जिंदगी क्यों बिता रहे हैं, तथा नई पीढ़ी को पिता की मानसिकता सुविधाएं होते हुए भी कष्ट का जीवन बिताते देख चिढ़ होती है, झुंझलाहट होती है। अर्थात यहाँ पर कह सकते हैं कि कोई किसी को समझ नहीं पा रहा है। पिता को लगता है कि बेटे इतना फिजूल खर्ची क्यों करते हैं, जबकि बेटे को लगता है कि घर में सारी सुख सुविधाएं होते हुए भी पिता इन सब का उपयोग क्यों नहीं करते हैं और कष्ट का जीवन क्यों बिताते हैं, है ना। तो दोनों ही दोनों को समझ नहीं पा रहे हैं।
दोनों पीढ़ियों के बीच टकराव, तनाव और अलगाव के कारण है दोनों के बीच की सोच में गहरी खाई जो कभी पट ही नहीं सकती। पिता रूढ़िवादी हैं, प्राचीन मान्यताओं और मूल्यों में उनका अडिग विश्वास है। पुराने ख्यालात के आदमी हैं। उस जमाने में जब चोर सेंध लगाकर घरों को लूट लिया करते थे, आज वो बात नहीं रह गई है। लेकिन पिता को अब भी विश्वास है कि उनके खांसने खखारने से चोर उचक के भाग जाएंगे और शायद इसलिए रात में बीच बीच में खांसते और खखारते रहते हैं। जबकि नई पीढ़ी के जो लोग हैं उसको ये सब नहीं पसंद होता है। उनको लगता है कि अभी कौन सा चोर आ रहा है, कौन सा घर में सेंध लगा रहा है जो आपका खांसना और खखारने का आवाज़ सुनकर भाग जाएगा, है ना। तो ये दोनों में, दोनों के ख्यालात में अंतर दिखाई दे रहे हैं। शायद उन्हें यह विश्वास हो कि पंखे के नीचे उनके न सोने से बिजली के बिल में कमी आएगी, ये सोचकर वो पंखा के नीचे नहीं सोते। यह सोच उनकी आदत का एक हिस्सा बन चुकी है। वो मितव्ययी हैं, उतने पैर पसारियो जितनी लंबी सौर। अर्थात उनका मानना है कि हमें उतना ही पैर पसारना चाहिए जितना लंबा चादर है, ये उनका सिद्धांत है। परंतु अभी घर का स्थिति वैसा नहीं है। अभी घर में क्या है, सारी सुख सुविधाएं मौजूद है। बिजली का पंखा, आधुनिक किस्म का बाथरूम जिसमें शावर लगा है, वॉश बेसिन है। लड़के उनके लिए बिस्कुट तथा कुल्लू के सेव तथा बढ़िया धोती लाते हैं, परंतु वे कुछ नहीं लेते। लेते भी हैं तो बहुत नाक भौं सिकोड़ कर उन्हें बेस्वाद बताते हैं और फिजूल खर्ची बताकर डांटने भी लगते हैं, है ना। अर्थात वे जैसे पहले मितव्ययी थे वैसा ही रहना चाहते हैं, है ना। स्वयं दो चार आने कम करने के लिए घंटों धूप में सस्ते तांगे का इंतजार करते रहते हैं। गर्मी की शिद्दत से बचने के लिए रात भर खटिया की बांध को सुराही के पानी से तर करते रहते हैं। भीतर कमरे में पंखे के नीचे नहीं सोते। पंखा चल रहा है घर में, लेकिन फिर भी उसके नीचे नहीं सोएंगे और सुराही के पानी से अपने खटिया को ठंडा करते रहेंगे, है ना। तो इस तरह के सोच रखते हैं। कष्ट सहिष्णुता, संतोष और मितव्ययता उन्होंने विरासत में पाई है। इस प्रकार वह रूढ़ियों से चिपके हैं, तुनक मिजाजी हैं, कंजूस हैं और परिवार के सुख को ही अपना सुख मानने वाले संतोषी जीव हैं। हाँ, स्वाभिमान उनकी व्यक्तिगत विशेषता है जो प्राय उनके वर्ग तथा उनकी पीढ़ी के लोगों में कम ही मिलती है। इनका उम्र हो चुका है काफ़ी, फिर भी क्या है ना कि स्वाभिमान जरूर है, है ना। उन्हें पता है कि बेटी की पढ़ाई में उनके बड़े बेटे ने जो खर्च किया था, है ना, तो जैसे बाद में आगे चलकर बेटी को ये सब बात सुनना ना पड़े, कोई इसका एहसान ना जताए, उसका अपमान ना करे, ताने ना दे, इसलिए वो उतनी रकम जोड़कर बेटे के हाथ में अपना पासबुक थमा देते हैं कि ले लो, तुमने जितना खर्च किया है, है ना। तो अर्थात वो स्वाभिमानी है। इसी स्वाभिमानी वृत्ति तथा आत्मनिर्भर होने के कारण वो मानो जिद्दी हो गए हैं। वो अपनी मान्यताओं और अपनी पसंद को लेकर न कभी दुविधा में है और न ही कोई समझौता करने के लिए तैयार है। आरंभ में घर के लोग काफ़ी चिरौरी करते रहे कि वो शारीरिक कष्ट न पाएं, सुख से रहें, पर अब सब हार गए हैं। जानने लगे हैं कि पिता के आगे किसी की नहीं चलेगी, इसलिए बेटों को लगता है कि वो महान है जिसे हटाना दुष्कर है। मतलब ये लोग मान ही लिया है कि पिताजी को समझाना क्या है, बेकार है। तो यहाँ पे पिता की जो स्थिति है तो ये अच्छी ही है। घर के सभी लोग उनको क्या करते हैं, पसंद करते हैं, चाहते हैं कि वे भी क्या है, सुख सुविधा में रहे, लेकिन खुद ही क्या है वो अपने सोच में कायम है और खुद को बदलने के लिए एक बार एकदम भी क्या है, तत्पर नहीं है, है ना। बेटा पिता की दिनचर्या और रहन सहन को देखकर उन्हें ऐसा लगने लगता है कि पड़ोस के लोग शायद उन्हें गरीब पिछड़ा समझेंगे। इस विचार से वो मन ही मन घुटन भी महसूस करता है। कभी-कभी तो उन्हें ऐसा लगता है कि पिताजी जानबूझकर हमें परेशान करने के लिए ऐसा करते हैं, उनकी बात अनसुनी कर उनकी उपेक्षा अपमान कर रहे हैं, उन्हें दुख पहुंचा रहे हैं, उनके दिल को चोट पहुंचाना ही शायद उनका एकमात्र लक्ष्य हो गया है। लेकिन वास्तविकता यह नहीं है, है ना। कोई भी पिता अपने संतान की सुख सुविधाओं से उन्हें वंचित करना नहीं चाहते हैं। हाँ, वे स्वयं भले ही वंचित रहते हैं। तो इनके पिता के साथ भी वही बात था, ये सुख सुविधा से खुद वंचित रहना चाहते थे, इनको वो सब पसंद नहीं था, इनको फिजूल खर्ची पसंद नहीं था, लेकिन घर के परिवार के बाकी लोगों के लिए सुख सुविधाओं होने से इनको कोई दिक्कत नहीं था। वे चाहते भी थे कि बाकी लोग क्या है, सुख सुविधा में रहे, है ना। तो ये वो खुद का रहना है ना, शारीरिक कष्ट में रहना, जो भी रहना, कोई दिक्कत नहीं है, मन उसका फिर भी क्या रहता है, खुश ही रहता है। उनके लिए मन का संतोष शरीर के सुख से कहीं बढ़कर है।
आज जब संयुक्त परिवार के लगातार टूटते जाते जाने से बूढ़ों की स्थिति काफ़ी दयनीय हो गई है, उन्हें प्राय जीवन के अंतिम दिन अकेलेपन में बिताने पड़ रहे हैं, तो इस पिता नामक कहानी में पिता की ऐसी कंडीशन नहीं है ना। पिता समूचे परिवार के साथ रहते हैं, हाँ अपनी जिद के कारण वो थोड़ा अलग थलग पड़ जा रहे हैं। पिता कहानी में पिता का अपना अलग संसार बन गया है, उनमें वे किसी तरह का हस्तक्षेप ही सहन नहीं करते। वे समूचे परिवार पर पत्थर की चट्टान की तरह भारी पड़ जाते हैं। उनकी इच्छा के विरुद्ध कोई भी काम उनसे नहीं करवाया जा सकता। सत्य असत्य का निर्धारण वे अपने कसौटियों पर करते हैं। नई पीढ़ी इसे मानने के लिए तैयार नहीं है, अपना रास्ता खुद चुनना चाहती है, जबकि पहले पिताओं द्वारा दिखाए गए मार्ग का अनुसरण करना एक आदर्श माना जाता था। तो नई पीढ़ी के साथ इसे क्या है, इसमें बदलाव आया है। नई पीढ़ी ने आदर्श के इस लबादे को उतार फेंक दिया है। तब ऐसे में दो पीढ़ियों के संबंधों में बदलाव आना लाजमी है और GYANRANJAN इन बदलते हुए संबंधों के कुशल चितेरे हैं। इस प्रकार अगर कहा जाए तो इस कहानी के बीच में जो टकराव के स्वर उभरते हैं उनके प्रमुख कारण है नई पीढ़ी की बनावटी जिंदगी और दिखावे के लिए किया जा रहा फालतू खर्च। नई पीढ़ी इससे अपनी शान और इज्जत में इजाफा समझती है, लेकिन पुरानी पीढ़ी इसे बेवजह खर्च करके जुटाई गई निहायत फालतू चीज मानती है। पिता, इस कहानी के जो पिता हैं, तो पिता की पुरानी पीढ़ी की आदतें नई पीढ़ी को गंवईपन और देहाती लगती है। उनका अतीत के प्रति लगाव नई पीढ़ी को जरा भी नहीं भाता। दो पीढ़ियों के बीच की यही तत्व तनाव और अलगाव का कारण बनते हैं। लेकिन अलगाव और तनाव के बावजूद पिता का परिवार में उचित सम्मान और आदर है। समूचे परिवार में रहते हुए अपनी जिद के कारण ही पिता थोड़ा अलग थलग पड़ जाते हैं, लेकिन और परिजनों के लिए वे उनके अनुसार समझौता नहीं करते। पिता का चरित्र गढ़ते हुए GYANRANJAN बहुत सजग दिखाई देते हैं। तो इस प्रकार आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर कर सकते हैं। चैनल में नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस वीडियो में मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।